श्रीनाज्जी गुरुजी कौलक आदेश, माभगवती कौलक आदेश, रांची वाले भहरबाबा कौलक आदेश, आप सभी कौ आदेश आदेश गाइत्री का मंतर जाप कैसे करें, बहुत सारे कमेंट्स में आया था कि गाइत्री जाप विधी बताया जाए, मैंने हमेशा से बोला है कि ग्रिहस्त को चाहे वो साधक हो या फिर एक ऐसे पूजा करने वाला जिसको देव दृष्टी चाहिए, जिनको चाहिए कि उनका घर ध सुभा में जल देना और दूसरा होता है गाइत्री मंतर का जाप करना, मजदार बात यह है कि जिब तक आप गाइत्री मंतर का जाप नहीं करते तब तक आपका सूर्वी का अरग है वो भी acceptable नहीं होता है, क्यूंकि गाइत्री के सामने जो जल रखते हैं, वही सूर्वी को सूर्वी को दिया जाता है, बाद में सूर्वी देवता का मंतर पढ़के, तो शुरू करते हैं बिना घूमे फिरे कि गाइत्री मंतर का जाप कैसे करें, गाइत्री मंतर का जाप करने के लिए सबसे पहले आपके पास होना चाहिए गाइत्री भगवती की एक तस्वीर, चा की तरफ वह मूर्ति हमारे किसी प्रयोजन का नहीं होता है वह एक ऐसे देवी की मूर्ति हो जाते है गाहितरी मंत्र गाहितरी की मूर्ति में होनी चाहिए दूसरा गाईतिरी मंत्र के शुरुवात में आप क्या करते हो आप जो भी पंसुकार है जिस तरीके से पूजा किया जाता है वो सब पूजा की सामगरी रखो जो फुश्प है उसके बाद मिस्टान है उसके बाद धूप है पहूर जो भी पूजा की समगरी है वो रखो एक कलश में जल भरके रखे सामने और उसके बाद जो स्क्रीन पे मंत्र आ रहा है उस मंत्र को पढ़ते हुए आप दीपक जलाएंगे और देवी भगवती गायतरी का आवाहन करेंगे इसमें ये ध्यान में रखना है कि जब आप दीपक जलाए तो आपका भाव यह होना चाहिए कि इस दीपक को जलते ही भगवती का आवाहन करते ही भगवती गायतरी आ करके वहां बैठे या देवी मा भगवती का कोई भी रूप आ करके वहां बैठेगा और आपका पूरा पूजा सुनेगा ठीक है ये हमेशा ध्यान में रख का तो आपने आवाहन कर लिया उनको धी धूप दीब नवेद जो भी है वो चढ़ा दीजिए ठीक है उसके आद आपके स्क्रीन पर पहला साप विमोचन मंत्र आ रहा है ठीक है हाँ लेकिन साप विमोचन के बारे में जानने से पहले यह जान ले कि गाइतरी शापित हुई क् कि सारे मंत्रों को महादेव ने किलित कर रखा है गाइतरी मंत्र है कैसा मंत्र हुआ दूसरी पत्नी गाइतरी हैं तो एक बार एक यग्यों होने वाला था उसमें सावित्री जी को बैठना था किसी विस्तता के कारण वो ना बैठ पाई तो मा गायत्री बैठी इससे सावित्री जी काफी कुपित हो गई और उन्होंने गायत्री जी को ऐसा श्राप दिया कि तुम शक्ति विहीन हो जाओ जैसे ही गायत्री को शक्ति विहीन होने का श्राप मिला देवताओं में और पूरे ब्रह्मान में खलबली मज गई कि गायत्री अगर शक्ति विहीन हो जाएगी तो पूरा ब्रह्महांड की जो शक्ती है वो छिन हो जाएंगी तो फिर सावित्री जी मान गई और उन्होंने एक मंत्र बताया जिससे की गाईत्री जो है वो शाप से मुख्थ हो जाती है तो अभी आपके स्क्रीन पे जो आ रहा है वो गाईत्री का साविमोचन है तो जो पहला साफ विमोचन है उसमें ब्रह्म रिशी है गाहित्री चंद है वरुन देवता है ठीक है और इस मंत्र को पढ़ने से ब्रह्म साफ विमोचन हो जाता है तो मंत्र जो है मैं मंत्र पढ़के नहीं बताऊंगा गायत्री का कोई भी मंत्र पढ़ना बिना मतलब गुरू और शुषि के बीच में ही गायत्री मंत्र बोला और पढ़ा जा सकता है अच्छा एक विश्व और समझ लीजिए कि अगर आपके पास गुरू नहीं है तब भी आप साव विमोचन करके गायत्री मंत्र का पाठ कर सकते हैं ठीक है और गुरू है तो अनिवारे नहीं है कि आप साव विमोचन करें लेकिन साव विमोचन करना अच्छा रहता है ठीक है तो इसके बाद अभी जो आपके स्क्रीन पर मंत्र आ रहा है वो मंत्र है जिसमें कि यह बताया जाता है कि यह गायत्री जिसको ब्रह्म नाम कहते हैं धीर पुरुष अपने अंतकरन में आपको उसी रूप में देखते हैं आप ब्रह्म श्राप से मुक्त हो जाओ ठीक है तो यह पहला साविमोचन हो जाता है इसके बाद दूसरा साब विमोचन होता है गायत्री का एक बार क्या हुआ कि ब्रह्मा जी वशिष्ट जी और विश्वा मित्र जी में कॉंपटीशन लगा ठीक है और यह लोग अपने अपने शिष्टी के निर्मान और प्रलय लाने की शक्ति को दिखाने लगे अब प्रलय या निर्मान दोनों में गायत्री का वशक्ता होती है लेकिन गायत्री जी ने यह होने नहीं दिया इससे तीनों कुपित हो गए और फिर तीनों ने श्राप दिया तो एक तो ब्रह्मा का साब विमोचन मंत्र जो है वो तो मैंने बता दिया उसके है वशीष्ट के साप विमोचन मंत्र जिसमें वशिष्ट रिशी है अनुष्ठुप छंद है वशिष्ट देवता है यह मंत्र अभी आपके स्क्रीन पर आ रा रहा है इसके बाद मतर यह तो विनियोग हो गया उसके बाद जो इसका मंत्र है उसमें है कि मैं सूरी की जोती ब्रह्मा हूं मैं ब्रह्म की जोती शिव हूं मैं शिव की जोती विश्णू हूं मैं विश्णू की जोती शिव हूं हे गायतरी आप वशिष्ट के साफ से विमुक्त हो जाओ ठीक है यह दूसरे साफ विमोचन होता है तीसरे साफ विमोचन जो तीसरे आद्र के कॉम्पीटीटर थे उसमें और वह कुए थे विश्वामित्र रिशी इन्हों ने तो पता नहीं कितने मंत्र को किलित मरन रहित आपको नमस्कार है माला नहीं है तुलसी माला ओरिजनल घरच देगा वह लाल पीला हरा जो मिलता वह नहीं ठीक है और हमेशा उसको एक किसी पाूच में रख्येगा गयत्री जाब का माला कभी बाहर नहीं निकलना चाहिए तो तीन माला आप उसको रोज करेगा अगर आपके पास माला नहीं है तो घड़ी देख करके 15 मिनट गायत्री मंत्र का जाब करिए गायत्री मंत्र का जाब स्पीड में नहीं करते हैं आराम से करते हैं हर सब्द पे स्ट्रेस दे के करते हैं तीन माला आपने गायत्री मंत्र का जाब कर लिया उसके बाद अब स्क्रीन पे मैं आपको दिखा रहा बिना इन 24 मुद्राओं को भगवती देवी गाहितरी के सामने दिखाए इस पूरे गाहितरी विधान का कोई मतलब नहीं रहता और कोई भी फल नहीं प्राप्त होता है तो यह 24 मुद्रा आपको भगवती के सामने दिखाना है ध्यान रहे जब यह 24 मुद्रा दिखाते हैं यह मुद्रा बहुत सीक्रेट मुद्रा होता है भगवती और चेलों के बीच मतलब जो भी पार्ट कर रहा है जो साधक है उसके बीच में तो चाहे तो जिस समय आप यह दिखा रहे हैं मुद्रा उसमय कमरे से सबको निकाल दीजिए या फिर एक परदा रखिए और मतलब जब चारो तरफ घुमाईये और आपके स्क्रीन पर आ रहा है वह विसर्जन मंत्र तो भगवती को आपने बुलाया उनको शाब विमुक्त किया उनको फूल दीपनवे चड़ाए उनको मंत्र दिया मंत्र आपने कर लिया तो मंत्र करने के बाद जो आपका जो माला है उसको हो जल को ठाईए और जल को आप सूर्य देवता को देदिए। के कंछी मंत्र है उसमें से कोई भी मंत्रा प्रेयोग करके उसको सूर्य देवता कोوق अर्पित कर सकते हैं हे हैं यह है स्वीट और सिंपल जाप करने का मतलब उपाय इसके लावा भी बहुत सार उपाय बहुत लंबा चोड़ा हो पाय है मतलब आप चाहे तो इतना लंबा विवस्ता है कि चार गेंटे-पाच गेंटे में गाइतरी का जाब कंप्लीट होगा लेकिन ग्रिहस्त के लिए इतना जाब काफी है जाब कंप्लीट करने के बाद वह कलश अगर उससे आप जुड़ना चाहते है तो आप देरे वाट्सप पर संबच किजिए इसके अलावा मेरे किताब है है हैंडूप फॉर पर पारनॉमाल इंवेजिटेटर वह आप एमाजोन इपकार्ट से पूरे दुनिया में करिए करिए करें से टारेक्ट बात करना है तो अज के लिए इतने ही आप सभी को आदेश आदूश अराग खा देगे